असलाम अलेकुम दोस्तों मैं हूँ शाहरूख और आज में आप लोगों को MIUIH के Global Beta ROM, Developer ROM, Weekly ROM के अपडेट के बारे में बताऊंगा इस अपडेट का नाम है 746 दोस्तो 746 का मतलब 6 April 2017 लेकिन दोस्तो यह अपडेट आई है 7 April 2017 को क्योंकि दोस्तों Beta ROM, Developer ROM हर Friday को ही आती है दोस्तों अगर इसके हम लोग चेंज लोग में जाएंगे वाट्स नियू में तो हमें क्या क्या मिलेगी तो हमें बस दो आईटम्स मिलती है चेंज लोग में वाट्स नियू में और पहली आईटम मिलती है कि smarter and more efficient CPU allocation strategy और दोस्तों मिलती है switches for common settings in search result अब दोनों क्या है आईए इसके बारे में जानती है और फिर मैं आपको experience भी share करूँगा कि या ROM को flash करने के बाद मेरे साथ क्या हुई सबसे पहले बता दो दोस्तों कि या smarter and more efficient CPU allocation strategy है या एक system में update है दोस्तों आपके CPU के लिए या update आपको कहीं दिखेगे नहीं या कोई feature नहीं है या आपका system का core update है दोस्तों allocation strategy क्या होता है CPU allocation क्या होता है कि आपको कौन से app को कितना ज़दा CPU का इस्तेमाल करने देना है इसकी जो allocate की जाती है memory को मतलब कि दोस्तों माली जो कोई background में app है तो उसे कितना ज़दा CPU देना है माली जो कोई foreground में app है जो आप यहाँ पे देख रहे है उसे कितना CPU app देना है उसे कितना देना है activity को कितना CPU देना है तो सबकी जो memory है उसे allocate की जाती है और allocate करने से हमारी जो background के apps हैं वो जएधा अच्छे चल पाते हैं हमारी जो foreground के apps है वो जब अच्छे चल पाते हैं और जो भी apps है दोस्तों जो भी हमारे software में है या फिर phone स्टार्ट होने के बाद जो apps on होते हैं तो सब कुछ दोस्तों सभी memory allocation के कारण ही अच्छे से चल पाती है अगर memory allocation ना की जाए तो हमारी जो है phone जो है अच्छे से नहीं चल पाएगी और बार-बार हमें वह खुद को अपने आप से allocate करेगी दोस्तों यह असल में ऐसा है कि हमने car में कोई seat छोड़ दिया है और वह seat चोड़ा है उस person के हिसाब से अगर कोई मोटा person है तो उसके लिए हमने जादा seat छोड़ दिया और अगर कोई पतला person है तो उसके लिए हमने कम seat छोड़ा है तो वही होती है दोस्तो CPU allocation इस स्टेटेजी से दोस्तो आपके जो CPU की जो है memory को और भी बढ़ाया जा सकता है आपके RAM को जादा से जादा free किये जा सकते हैं और दोस्तो आपकी जो UI है वो काफी ज़दा fast हो सकती है हाला कि मैंने उतने बड़े changes नहीं देखे हैं कहता है Xiaomi की 10% fast हुई है लेकिन देखिए आगे क्या होता है उसके पर जो दूसरी अपडेट है दोस्तो वो है switches for common settings in search result यह क्या है दोस्तो तो अगर आप settings में जाएंगे settings में जाते हैं अगर आप तो यहाँ पर जो आप search बार देख रहे हैं यहाँ पर अगर आप कुछ भी search करते हैं तो वो तो setting आती है माल लीजे मैं search करूँ reading mode दो reading mode तो setting आएगी लेकिन पहले जो है यहाँ पर यहाँ जो switch बटन है यह नहीं आती थी यानि कि दोस्तो अगर आपको reading mode enable करना होता था तो यहाँ पर search करके फिर reading mode में जाते थे फिर यहाँ से enable करना होता था लेकिन अब दोस्तो यह जो offer है यह आपको बहुत यह जो आपको चलाने के लिए settings में भी आपको जादा ढूडने की ज़रुवत नहीं है दोस्तो एक और update आई है वो update आई है date and time में अगर आप settings में जाएंगे अगर आपको automatic time zone में date set करना है time set करना है और time zone set करना है तो यहाँ पर आप tap करते है तो time zone यहाँ पर select करना परता था और select करने के लिए आपको बहुत ही ज़्यादा ढूडना परता था कि 5.30 कहा है इंडिया के लिए या फिर आप किसी और देश से हैं तो वो कहां है कहां है बहुत ही ढूडना परता था लेकिन आप दोस्तो आपको उतना करने के ज़रूत नहीं है आपके पास बहुत सारे option मिलते हैं यहाँ पर जाकरेंगे दोस्तो तो यहाँ पर मिलेगा sort alphabetically यहाँ पर मिलेगा sort by time zone और अगर वो भी नहीं पसंदें दोस्तो तो आप directly यहाँ पर चूज कर सकते हैं अगर आपको पता है आपका time zone क्या है जैसे इंडिया की time zone है 5.30 चिन्नाई कुलकाता यहाँ पर देखेंगे दोस्तो कलकाता बैंगलोर आ जाएगी 5.30 लिखने से या फिर आप चाहे तो directly कुलकाता बैंगलोर लिख सकते हैं आप कलकाता बैंगलोर लिखेंगे तो भी आजानी चाहिए लेकिन देख रहें नहीं आ रहे है क्योंकि दोस्तों यहाँ पर देख रहे हैं यहाँ पर जो है बैंगलोर दी हुई है लेकिन कलकाता के जगा कलकाता दी हुई है कलकाता भी नहीं दे रही है कलकाता दी हुई है तो उस वक्त रड. इसली मैं आप लोगो यह वीडियो बना चुका हूं रड. दौस्त क्यों घिए है तो क्यों कि Google Play में इसी है और ये issue वही है दोस्तों एकदम same issue है जो कि हमने यहाँ पे देखा था my apps and games में waiting for wifi वाला wifi से connected हूँ दोस्तों फिर भी कुछ भी download नहीं होता waiting for wifi लिखा रहता और इसका fix जो है उसकी मैं video बना चुका हूँ लेकिन वह भी temporary fix है वह भी permanent fix नहीं है temporary fix है दोस्तों अगर उसे देखना है तो आप वहाँ पे मेरे channel पे check कर लें अब दोस्तों एक और चीज मैं बता दू कि एक और चीज है fix हुई है अगर आपको नहीं पता था दोस्तों तो पिछले update में क्या हुई थी कि slow motion जो camera है वह काफी ज़दा अटक अटक के चलती थी जो मैंने चेक की है अब वो सही हो गई है अगर आप modes में जाते हैं यहां से slow motion अक्टिवेट करते हैं तो पहले जो है यह slow motion camera काफी ज़दा अटकती थी और किसी भी काम के लायक नहीं थी तो दोस्तो यह slow motion camera इसे भी fix कर दिया गया है अब यह नहीं अटकती है और काफी अच्छे से यह काम कर रही है और भी दोस्तो एक और चीज मैंने गौर किया है कि जो fingerprint scanner है अब काफी हद तक बहुत ही अच्छा हो गया है पहले से भी अच्छा हो गया है यानि कि दोस्तो पह अब भी कभी कभी यह हो जाती है ऐसा नहीं है कि अभी नहीं होती लेकिन दोस्तो पहले से इसकी जो fingerprint scanner recognition method है वो काफी जदा अच्छी हो गई और काफी fast भी पहले से हो गई है तो यह भी मुझे काफी अच्छी लगी और काफी हद तक दोस्तो बहुत ही अच्छी लगी उसक automatically safe mode में खुली हुई है यह phone जो है दोस्तो safe mode में खुली हुई थी जिसमें कोई भी अप नहीं थी बस यहां तक apps थे यहां तक more apps तक me store तक apps थे उसके बाद कोई भी apps नहीं थी safe mode में थी बिल्कुल मैं डर गया कि लगता है मेरा सारा का सारा software delete हो गया लेकिन फिर मैंने power button को दबाय रहा फिर reboot किया तो यह जो safe mode से हट गई लेकिन जैसे ही reboot किया दोस्तो तो जानते है क्या हुआ अचानक से यह हुआ कि मेरी जो phone है वो बिल्कुल ही काम नहीं कर रही थी टच वगरा कुछ भी काम नहीं कर रही थी दोस्तो यह जो है Redmi Note 4 में सायद bug है अगर आपने update क कर लिया है अभी तो आप अगले हफते का वेट कर ले उसके बाद यह जो है ठीक हो जाएगी क्योंकि दोस्तो अभी भी मैं जब भी इस phone को restart कर रहा हूं तो restart करने के बाद कभी कभी ऐसा हो रहा है कि यह जब phone है बिल्कुल ही काम नहीं कर रहा है और मुझे दुबाला से इ Redmi Note 4 को छोड़ करके Redmi 1S को छोड़ करके Mi 5 को छोड़ करके Mi Max को छोड़ करके अगर आप है Mi Max पे Mi 5 पे Mi Max 32GB 64GB पे Redmi Note 4 पे Redmi Note 4X पे और अगर आप है Redmi 1S पे भी तो यह update आपको नहीं आई है आपको अभी भी वेट करना पर सकता है अगले हफते के लिए या फिर उसके बाद के लिए है और दोस्तों ऐसा कहता है कि Mi 5 में तो यह नोगट का टेस्टिंग उसमें भी हो रहा है इस्टेवल में तो आप लोग उसका भी वेट कर ले और Redmi Note 4 की भी जो नोगट जो है आ जाएगी एक दो महीने में है ओके दोस्तों यहाँ पर मेरी खुल गई और अभी देख सकते है दोस्तों वही बिल्कुल सेम चीज हुई लेकिन अभी काम करने लगी अचानक से और अभी काम कर रही है लेकिन कभी-कभी जो है यह यह लॉक इसक्रीन जो है काम नहीं करती है आगर हम मैं रिये स्टार्ट क करें करूं तो यह इसक्रीन को सब्सक्राइब करें और हमारे वीडियोस पेलकी से कमेंट करें थैंक यू